और ये तो मेरा डिटर्मिनेशन है कि एक दिन मैं hindi medium के स्टूडेंट को अपने चैनल पर उस लेवल पर लेके जाके रहूँगा जहाँ वो कभी नहीं बोलेगा कि सर क्या IIT JEE NEET Hindi medium से नहीं निकल सकते। एक तरह से आप समझ सकते हैं मेरा लाइफ का मिशन है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप इस बात को बिल्कुल भूल जाओ कि hindi medium से आईआईटी जेईई नहीं हो सकता। मैं चाहता हूं कि बहुत कम दिनों में मैं कोटेशन को डिलीट कर दूं अपने बोर्ड से। Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज के क्लास में। और आज हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर आपसे चर्चा करने वाले हैं। देखिए, अब टेंथ क्लास का एग्जाम पूरे देश में कंप्लीट हो चुका है। सीबीएसई बोर्ड के भी एग्जाम कंप्लीट हो गए हैं और टेंथ क्लास के बाद इलेवेंथ क्लास हमारे लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट मोमेंट होता है। और इस मोमेंट पर लाइफ का टर्निंग पॉइंट आप कह सकते हैं इसे, क्योंकि टेंथ क्लास तक हम एक जनरल सब्जेक्ट का प्रिपरेशन करते हैं। हर स्टूडेंट हर सब्जेक्ट की पढ़ाई करता है। हम एसएसटी भी पढ़ते हैं, हम mathematics भी पढ़ते हैं, बायोलॉजी भी पढ़ते हैं, संस्कृत भी, सब पढ़ते हैं। इलेवेंथ क्लास में जब हम जाते हैं तो एक बड़ा कन्फ्यूज़न, एक बड़ा कन्फ्यूज़न हमारे साथ होता है बहुत सी चीज़ों को लेकर। और मैंने देखा है, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि बहुत से स्टूडेंट बहुत अच्छा कैलिबर रखने के बावजूद, बहुत ज़्यादा योग्य होने के बावजूद कुछ छोटे से गलत डिसीजन के कारण वो लाइफ में उस हाइट तक नहीं पहुंच पाते जिस हाइट तक पहुंचने के वो एक्चुअल में हकदार होते हैं। तो मैं आज इन चीज़ों पर आपसे बहुत सूक्ष्मता से डिस्कस करूंगा, साइकोलॉजिकल आपसे डिस्कस करूंगा कि किन मिस्टेक्स को हमको इलेवेंथ क्लास में नहीं करने हैं। तो चलिए मैं पॉइंट टू पॉइंट आपसे डिस्कस करूं एक एक करके। एक एक पॉइंट पर मैंने बहुत सूक्ष्मता से स्टडी किया है और मैं चाहता हूं कि आप भी बहुत गंभीरता से इन बात को सुने, समझें और सोचें, और हो सके तो अपने पेरेंट्स के साथ इस पर डिस्कस भी करिए। और मैं चाहता हूं कि आपके पेरेंट्स भी इस सेशन को देखें तो ज़्यादा बेटर होगा। चलिए, तो मैं सबसे पहले बात करूं सब्जेक्ट सिलेक्शन। ये एक इतना कॉम्प्लिकेटेड मैटर है और इतना कंफ्यूजन वाला मैटर है कि कभी-कभी मैं खुद भी अपने एकेडमिक रिकॉर्ड को देखता हूं तो मैं भी इस प्रॉब्लम को फेस किया हूं और कभी कई गलत डिसीजन भी हुए मेरे से सब्जेक्ट सिलेक्शन पर। लेकिन फाइनली हम जब उस सब्जेक्ट में चले आते हैं तो किस चीज़ को ध्यान में रख के जाना चाहिए, इस पर मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा। बहुत कुछ मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी इस सेशन के साथ में जुड़ा हुआ है, मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ में जुड़ा हुआ है। सब्जेक्ट सिलेक्शन का जो हमारा मैटर होता है, मैं जहां तक अपने सराउंडिंग में देखता हूं तो मैंने देखा है कि ज़्यादातर हम किसी को देख के, हम किसी सक्सेसफुल आदमी को देख के, कोई हमारे रिलेटिव्स हैं, हमारे आसपास के लोग हैं जिनसे हम बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड रहते हैं बचपन से, उनको देख के हम सब्जेक्ट का सिलेक्शन कर लेते हैं। ये सबसे बड़ा फैक्टर मैंने पाया है जो कि सर्वथा गलत है, क्योंकि हर इंसान यूनिक है, हर इंसान के अंदर एक अलग प्रतिभा है, एक अलग क्षमता है और अलग कुछ करने के लिए गॉड ने उसको भेजा है। तो किसी की कॉपी तो कभी करना नहीं है। हाँ, आप उसे प्रेरित हो सकते हैं, बट कॉपी नहीं करना है। एक दूसरा इंपॉर्टेंट चीज मैं वॉच किया वो ये कि हमारे पेरेंट्स सबको आज के डेट में प्रेशराइज नहीं करते, क्योंकि आज हमारा ऐसा सिचुएशन है कि बिल्कुल पेरेंट्स प्रेशराइज नहीं करते। बिल्कुल सही बात है, मैं कहता हूं कि नेग्लिजिबल पेरेंट्स अब ऐसे हैं जो प्रेशर डालते हैं कि तुम ये करो, लेकिन एक बड़ा मिस्टेक होते रहता है क्या कि घर में ऐसी परिस्थिति और ऐसी माहौल बना दिया जाता है बचपन से कि आप कुछ नया सोच ही नहीं पाते। आप जब छोटे रहते हैं, छोटे क्लास में रहते हैं, तो दिन भर आपका पेरेंट्स आपको इंजीनियर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, आईटीएन बनाना है। दिन भर आपका कोई पेरेंट्स आपको मेडिकल फील्ड में भेजना है, आपको डॉक्टर बनाना है। ये बात सुन सुन के सुन सुन के आपके अंदर में जो डिसीजन लेने की कैपेसिटी होती है वो डेड हो जाती है। इस बात को मैंने सूक्ष्मता से देखा है। इन सबसे उबरना है और इन सबसे हट के हमको जो डिसीजन लेना है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका पर्सनल इंटरेस्ट। आपका पर्सनल इंटरेस्ट इतना इंपॉर्टेंट मैटर है कि आप अपने इंटरेस्ट पर ही सब्जेक्ट का चयन कीजिए, और यदि आपके इंटरेस्ट के साथ आपके पेरेंट्स के विचार मैच नहीं करते तो मेरा सजेशन है कि आप उनके साथ में प्रॉपर डिस्कस करिए और हो सके तो उनको ये बात समझाने की कोशिश करिए कि मुझे ये करने में मज़ा आता है। क्योंकि एक बात पर मेरा अटूट विश्वास है कि यदि कोई इंसान अपने ज़िंदगी में अपने इंटरेस्ट की चीज़ को आगे आगे बढ़ता है वह सक्सेस होगा। इसमें आप दशमलव परसेंट भी डाउट नहीं कर सकते, क्योंकि इंटरेस्ट पर कोई काम करे फेलियर हो जाए ये पॉसिबल नहीं है। और नहीं तो कम से कम अपने लाइफ को एंजॉय करेगा, दैट इज आल्सो सक्सेस। तो पहला मेरा आपको सजेशन है कि सब्जेक्ट का सिलेक्शन आप अपने इंटरेस्ट पर करिए। यहाँ पर मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कोटेशन आपको बताना चाहूँगा रतन टाटा जी का, जो मुझे बहुत प्रेरित करता है। उन्होंने कहा था कि जब मुझे डिसीजन लेना होता है तो मैं अपना वक्त डिसीजन लेने पर बर्बाद नहीं करता, डिसीजन लेता हूं और उसे सही साबित करता हूं, क्योंकि वो आपका डिसीजन होता है। तो आप डिसीजन लीजिए अपने इंटरेस्ट पर। दुनिया का ऐसा कोई फील्ड नहीं है जहां आप सक्सेस नहीं हो सकते, आप सक्सेस होंगे। तो आप सब्जेक्ट का सिलेक्शन अपने इंटरेस्ट पर करिए। हाँ, एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बोल दूं, टेंथ क्लास में किस सब्जेक्ट में मार्क्स पाया इस पर आप कभी मत जाइए। मैंने कई बच्चों से काउंसलिंग किया तो बोला कि सर मेरा maths में अच्छा मार्क्स नहीं आया सर, इसलिए मैं maths नहीं लूंगा, लेकिन मुझे maths में इंटरेस्ट है। अरे टेंथ क्लास का एक क्लास का मार्क्स आपका इंटरेस्ट को चेंज कर सकता है? कभी नहीं। उसके बहुत से फैक्टर हो सकते हैं। हो सकता है कि पेपर डिफिकल्ट आया हो, पेपर अलग ढंग से आया हो, आपका प्रॉपर प्रिपरेशन नहीं हो पाया, बहुत से मैटर हो सकते हैं। तो मार्क्स को लेके आप कभी डिप्रेशन में मत जाइए कि इस सब्जेक्ट में मेरा मार्क्स कम है तो मैं सब्जेक्ट नहीं लूंगा, जबकि उसमें मेरा इंटरेस्ट है। मार्क्स कम आने दीजिए, कोई बात नहीं, आपको इंटरेस्ट है काम करिए, आपको आगे उस पर मार्क्स बढ़ेगा। नेक्स्ट है लेट बिगिनिंग। ये तो इतना कॉमन चीज है, टेंथ क्लास बोर्ड एग्जाम देने के बाद ऐसा लगता है कि अब तो वन ईयर का गैप है, अब तो अब तो बोर्ड एग्जाम एक साल बाद आने वाला है, अब तो ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे ना।
ये तो मैंने बहुत लोगों को करते देखा है। ये इतना बड़ा बीमारी है कि आपको मालूम है कि आफ्टर ट्वेल्थ क्लास आप आईआईटी का प्रिपरेशन करेंगे, नीट का करेंगे, सीयूईटी का करेंगे, ऐसा कौन सा एग्जाम है जिसमें आपका 11th क्लास का सिलेबस नहीं आएगा? आप सोचिए एक बार कि ऐसा कौन सा कॉम्पिटिटिव एग्जाम होगा जिसमें 11th का सिलेबस नहीं आएगा। फिर ऐसा क्या वजह हो सकता है कि आप 11th क्लास में लेट स्टार्ट करो? 11th क्लास में आपको बिल्कुल समय रहते ही स्टार्ट करना है। और आप आज ये स्पेशल वीडियो बनाने का मेरा मकसद यही है कि मैं चाहता हूं कि मेरे से जुड़े जितने बच्चे हैं वो इमीडिएट टेंथ क्लास के बाद 11th की पढ़ाई शुरू कर दें। लेट स्टार्ट मत करिए। देखिए, लेट स्टार्ट करने से जब लास्ट मोमेंट में आप पहुंचोगे तो हमने इंडिकेट किया है, फिर बिल्कुल हड़बड़ी में देखोगे, फिर सर वन शॉट, फिर सर पूरे चैप्टर को एक बार पढ़ा दो। ठीक है, हम वो पढ़ाते हैं, हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, बट फाउंडेशन से पढ़ना बहुत रे-, देखो पढ़ाई वो कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको फटाफट फटाफट खा लिया जाए, ऐसा नहीं है। वो बहुत स्लो प्रोसेस है और बहुत डेप्थ में जाके वर्क करने का प्रोसेस है। इसलिए आप बिल्कुल अलर्ट हो जाइए, अभी से स्टार्ट करना है। मैं तो कहता हूं इस वीडियो के एंड होने के बाद आज से ही स्टार्ट करना है। मैं बताऊंगा कैसे स्टार्ट करना है और इसमें मैं आपको कैसे हेल्प कर सकता हूं ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। चलिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर डिस्कस करें। होम एग्जाम ही तो है। स्कूल गए, सपोज इत्तेफाक से ऐसा टीचर मिल गया, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसे ही है, इसको मैं नहीं दूंगा एग्जाम में, इसको देख लो। तो ऐसा लगता है कि लॉटरी लग गई हमारी, हमको ऐसा लगता है कि लॉटरी लग, क्यों? ये सर तो पेपर सेट करेंगे, ये जब बोल रहे हैं कि छोड़ दो, रिलैक्स, बहुत इंजॉय करते हैं अपन, दोनों इंजॉय करते हैं। ऐसा मिस्टेक आप कभी मत करना। होम एग्जाम ही तो है, टीचर्स मार्क्स देंगे, टीचर से अच्छा है सब्जेक्ट टीचर से हमने ट्यूशन कर लिया, कॉमन बीमारी कि रिलेटेड सब्जेक्ट से हमने ट्यूशन कर लिया, वही वही क्वेश्चन बता दिया, मेरिट में आ गए, पेरेंट्स को भी दिखा दिया, देखो अद्भुत रूप से हमारा प्रोग्रेस है। भैया खुद के साथ कभी धोखा मत करो। हम जिंदगी भर दूसरों को धोखा दे रहते हैं जैसा लगता है। मैं बताऊं, हर इंसान सिर्फ सिर्फ और सिर्फ खुद को धोखा दे रहा होता है। तो खुद के साथ कभी चीटिंग मत करिए। आप होम एग्जामिनेशन है करके कभी भी उसको हल्के में मत लीजिए। इवन आपके टीचर्स भी डिस्कस करते हैं, 11th होम एग्जामिनेशन है, आप कान बंद कर लो, आप ध्यान से पढ़ो, क्योंकि 11th का बेस पुअर हुआ सब कुछ खत्म। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ये मिस्टेक आप नहीं करना। मैंने बहुत सूक्ष्मता से हर मिस्टेक पर डिस्कस किया है, इसलिए मैं आपके साथ ये बात शेयर कर रहा हूं। नेक्स्ट है concept is more greater than marks. आज हमारा पूरा फोकस मार्क्स ओरिएंटेड हो गया है। पेरेंट्स कितना मार्क्स मिला, मैंने तो इवन ऐसे पेरेंट्स देखा है कि होम एग्जामिनेशन में कम मार्क्स आने पर बच्चे स्कूल से टीसी निकलवा के दूसरे स्कूल पर एडमिशन दिला देते हैं। अरे बाप रे, इसके कारण प्राइवेट <laughs> स्कूल के जनरली टीचर्स मार्क्स दो नहीं तो बच्चा टीसी निकलवा लेगा। किधर जा रहे हैं अपन? Concept is very important than marks. क्योंकि एक चीज आप ध्यान रखो, इसमें मैं आपको रिलेशन बता रहा हूं, कॉन्सेप्ट क्लियर है तो मार्क्स तो आएगा।
कभी कभी बच्चे बोलते हैं सर मार्क्स के बिना तो कहाँ काम चलता है, यहाँ एडमिशन नहीं होता वहाँ, बिल्कुल आपका लॉजिक सही है, बट कॉन्सेप्ट अच्छा तो मार्क्स कहाँ जाएगा? Marks is by product, marks तो कॉन्सेप्ट का बाई प्रोडक्ट है। लेकिन आपके अच्छे मार्क्स हो तो कोई जरूरी नहीं कि आपका कॉन्सेप्ट भी बहुत अच्छा हो। और एक चीज आप हमेशा ध्यान रखना, आप कोई competitive exam without concept clear किए नहीं निकाल सकते, क्योंकि आप कितने चीजों को याद कर सकोगे। और आज के एग्जाम पैटर्न तो इतने फास्ट चेंजेस हो रहे हैं, आईआईटी का पैटर्न, नीट का पैटर्न, इवन यूपीएससी के पैटर्न में अब ऐसे स्टूडेंट का सिलेक्शन किया जा रहा है जो खुद से क्या सोच सकता है। सीबीएसई का भी एक इंपॉर्टेंट सर्कुलर है कि बच्चों को अपने से डिसीजन लेने का, अपने से आंसर लिखने का कैलिबर डेवलप किया जाए, तो आपके मार्क्स तो आएंगे कॉन्सेप्ट से। तो मेरा ये सजेशन है, टेंथ क्लास तक एक बार चल जाता है, बहुत छोटा सिलेबस होता है, कुछ लिमिटेड चीज तैयार करने होते हैं, तो जो लेबोरियस बच्चे होते हैं पेज टू पेज रट लेते हैं। और कई बार ऐसे बच्चे अच्छे मार्क्स ला के बहुत इंटेलिजेंट डिक्लेयर हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद उनका पूरा करियर डाउनफॉल चला जाता है। क्यों? क्योंकि लिमिटेड सिलेबस को तो आपने रट लिया, अब जैसे आप हायर क्लास में जाओगे आपके सिलेबस जब बढ़ते जाएंगे तो कितना रटोगे। एक कॉन्सेप्ट हजारों क्वेश्चन बना सकता है, लेकिन हजारों क्वेश्चन कोई जरूरी नहीं कि एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर दे। ये रिलेशन आप हमेशा ध्यान रखना, एक कॉन्सेप्ट हजारों क्वेश्चन बना सकता है, बट हजारों क्वेश्चन एक कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दिया हो ये जरूरी नहीं। मैं खुद सोचता हूं तो मेरे कई कॉन्सेप्ट अपने पूरे क्वालिफिकेशन कंप्लीट करने तक क्लियर नहीं हुए, लेकिन जब मैं पढ़ाना शुरू किया तो मुझे लगा कि अरे बाप रे ये ये चीज था। अब जब मुझे किसी दूसरे को बताना हुआ तो मुझे पता चला कि भैया इसमें इतना डेप्थ में कॉन्सेप्ट था, तब तो मैं काम चला लेता था। ये भूल मत करना, इन बातों को आप इलेवंथ क्लास में मान लो, आपके साथ इतना चेंजेस आएगा कि आपने इमेजिन नहीं किया होगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात पर मैं आपसे डिस्कस करूं कि कॉम्पिटिशन एग्जाम एक बहुत, मतलब मैं दुखी होकर एक कमेंट सुनता हूं बच्चों और पेरेंट्स से, वो क्या है, सर ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ लेता है ऐसे, फिर एक साल ड्रॉप लेगा, फिर आईआईटी की तैयारी के लिए जाएगा, फिर कहीं अद्भुत जगह जाएगा, वहां पर फिर कुछ जादूगर मिलेंगे, फिर वो जादूगर कुछ जादू करेंगे, कुछ <laughs> कुछ विटामिन देंगे और वो आईआईटीएन बन जाएगा। That's not possible. Drop लेना, ट्वेल्थ के बाद ड्रॉप लेना प्लानिंग नहीं, मजबूरी होती है। आप यदि मजबूरी है आपके साथ तो ड्रॉप लेते, आप क्यों ऐसी प्लानिंग करते हैं कि ट्वेल्थ के बाद आप स्टार्ट करेंगे? इतना कंपटीशन है, दुनिया इतना तेजी से आगे बढ़ रही है और आप सोचते हैं कि ट्वेल्थ के बाद शुरू करेंगे। ट्वेल्थ के बाद शुरू करने पर सक्सेस का रेशियो बहुत पुअर है। सबसे बेस्ट सक्सेस का रेशियो है ट्वेल्थ क्लास अपीयरिंग ईयर में, चाहे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, और इसके लिए आपको इलेवेंथ क्लास से ही प्लान करना पड़ेगा। और इसके लिए यहां पर देखो आईआईटी जेईई हो, नीट हो, एनडीए हो, क्लेट हो, A F C A T हो, और तमाम तरह के जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं 11th class के सिलेबस पर बेस्ड होते हैं। और एक बात मैं आपको और बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कस करूं, एक्चुअल में 11th class ही तो नॉलेज इंक्रीज करने का क्लास है, क्योंकि ट्वेल्थ में तो मार्क्स का भी हमको टेंशन होता है कि ट्वेल्थ में 75% नहीं ला पाएंगे तो हम आईआईटी के एंट्रेंस एग्जाम के लिए एलिजिबल भी नहीं हो पाएंगे, प्रेशर तो होता है। बट इलेवन ये तो खुले आकाश में उड़ान भरने का क्लास है, मार्क्स कम आए चलेगा, नॉलेज तो है। तो मैं समझता हूं 11th class तो ज्यादा इंपॉर्टेंट है ट्वेल्थ क्लास से। अच्छा एक चीज और है, यदि आपका 11th में बेस स्ट्रांग हो गया, ट्वेल्थ में तो कोई आपको रोक ही नहीं सकता। अब आपको कोई मत पढ़ बोलेगा तो आप पढ़ोगे, क्योंकि आपने इलेवन से पढ़ना शुरू कर दिया। मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस है कि टेंथ क्लास के टॉपर स्टूडेंट्स भी इलेवेंथ में ध्यान नहीं देने के कारण वो डाउनफॉल चले जाते हैं। एक साइंटिफिक यहाँ एक रीजन भी है कि टेंथ का सिलेबस और ट्वेल्थ का जो सिलेबस है तो इलेवेंथ का, ऐसा डिफरेंस है उसमें, ये डिफरेंस हम यहाँ होते हैं और उसके बाद एक सामान्य फाइटर प्लेन उड़ा रहे होते हैं, फिर हमको सिक्स मिग ट्वेंटी वन में बिठा दिया जाता है, कैसे क्रैश नहीं होगा। तो आपको उस डिफरेंस को मेंटेन करना है। यदि आप फाइव आवर पढ़ के, फाइव आवर सिक्स आवर पढ़ के टेंथ क्लास में नाइन्टी प्लस परसेंट ले आए और इलेवंथ क्लास में उसी आवर को आप मेंटेन करके उस परसेंट को लाना चाहेंगे तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि सिलेबस आपका फोर टाइम्स इंक्रीज हो गया, बल्कि फोर टाइम्स से भी ज्यादा इंक्रीज हो गया। तो मेरा सबसे इंपॉर्टेंट सजेशन आज का यही है कि आप कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन अभी से करिए। और यहां पर मैंने ये कोटेशन बहुत तकलीफ के साथ लिखा है, क्योंकि आपको मालूम है हमारे चैनल पर हम hindi medium के स्टूडेंट को, मैं बाइलिंगुअल टीचर हूं, दोनों लैंग्वेज में कंप्लीट कमांड के साथ पढ़ाता हूं, बट hindi medium के स्टूडेंट के इमोशन के साथ मैं ऐसा जुड़ा हुआ हूं, ऐसा जुड़ा हुआ हूं कि मुझे बहुत पीड़ा होती है जब कोई स्टूडेंट मुझे कमेंट्स पर लिखता है, मेरे चैनल पर लिखता है, सर क्या hindi medium से आईआईटी निकल जाएगा, क्या hindi medium से सर जे नीट निकल जाएगा? आप क्या नहीं कर सकते hindi medium से। आपके अंदर एक साइकोलॉजिकल फोबिया है, आपके अंदर एक डर है कि hindi medium से ऐसा क्या ऐसा क्वेश्चन है भाई, जब आपके आईआईटी के नीट के सबके पेपर बाइलिंगुअल आते हैं तो आपके लिए आते हैं ना, कि आप निकालोगे करके आते हैं। ऐसा उसको ट्रांसलेशन करके क्या कोई एनटीए उसमें ट्रांसलेट करके उसको मजा लेने के लिए ट्रांसलेट करता है? आप निकाल सकते हो करके। और ये तो मेरा डिटर्मिनेशन है कि एक दिन मैं hindi medium के स्टूडेंट को अपने चैनल पर उस लेवल पर लेके जाके रहूंगा जहां वो कभी नहीं बोलेगा कि सर क्या IIT JEE NEET hindi medium से नहीं निकल सकते। एक तरफ से आप समझ सकते हैं ये मेरे लाइफ का मिशन है, ये मेरे लाइफ का मिशन है। मैं अपने जिंदगी में उस दिन सबसे ज्यादा खुश होऊंगा जिस दिन hindi medium के स्टूडेंट बोलेगा कि सर बाधा नहीं है माध्यम सक्सेस के लिए। ये मैं चाहता हूं, ये मेरे लाइफ का एक मिशन है। तो डियर स्टूडेंट्स, आप इस बात को बिल्कुल भूल जाओ कि hindi medium से आईआईटी जेईई नहीं हो सकता। मैं चाहता हूं कि बहुत कम दिनों में मैं कोटेशन को डिलीट कर दूं अपने इस बोर्ड से। मैं चाहता हूं कि आने वाले दिनों में ये कोटेशन मैं बिल्कुल भी ना लिखूं कि hindi medium से नहीं हो सकता। मैं बोलूंगा hindi medium से ही होता है, ये बोलना चाहता हूं मैं।
इसके लिए हम आपको कंप्लीट हेल्प कर रहे हैं हमारे चैनल पर। इस साल हम 11th क्लास की पढ़ाई और 12th की भी पढ़ाई आपने देखा होगा, हमारे वीडियोस आप देखिए। और अभी हम अप्रैल थर्ड से, तीन अप्रैल से हम class 11th का बहुत जोश के साथ बैच स्टार्ट करने वाले हैं और हर क्लास में हम बहुत डेप्थ डिस्कस के साथ, कॉन्सेप्ट के साथ डिस्कस करेंगे। हर क्लास के लास्ट में हम न्यूमेरिकल्स आपको कराएंगे और उसके बाद आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी अभी से कराएंगे। मतलब हमारा टोटल फोकस बोर्ड एग्जाम के साथ, स्कूल एग्जाम के साथ साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी होगा। और हम देखते हैं कि हमारा NEET IIT JEE Hindi medium से कैसे नहीं निकलता। बस मुझे आप लोग का उसी तरह का साथ चाहिए जैसा मैं आपका साथ देना चाहता हूं। तो ये जितनी बातें मैं आपसे किया, मैं चाहता हूं कि ये सिर्फ वर्ड्स नहीं होने चाहिए, ये इंप्लीमेंट भी होने चाहिए। इसको हमको बिल्कुल कल से ही फॉलो करना है और अपने मिशन में लग जाना है। Okay okay, thank you, thank you so much.